नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे और आपके YouTube channel GK tips by Mahendra Bugaliya पर। मैं आपका दोस्त और होस्ट महेंद्र बुगालिया। आज अपन इस क्लास के अंदर जो राजस्थान के उद्योग है उनके बारे में चर्चा करेंगे। जनरली ऐसा माना जाता है कि Rajasthan Geography में उद्योग और जो खनिज वाला चैप्टर है वो बहुत ही हार्ड है, क्योंकि उसके डाटा इतने कॉम्प्लिकेटेड है कि याद नहीं होते हैं। लेकिन मैं आपको बहुत ही ईजी गोइंग तरीके से इस क्लास के जब अंतिम चरण में आप जब रहोगे तो आपको पता लग जाएगा कि हमें पूरे उद्योग याद हो गए हैं। ठीक है, तो और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, जो ये GK tips by Mahendra Bugaliya YouTube channel है, इसको आप मेरे कहने पर मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, आपके फायदे के लिए रिक्वेस्ट रहेगी कि आप इस यूट्यूब चैनल को एक बार ओपन करें और इसके अंदर क्या कंटेंट पड़ा है उसको देखें। प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओ और वहाँ पर हर सब्जेक्ट की आपको अलग अलग प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जिसके अंदर Rajasthan geography, history, art culture, Rajasthan polity, economic science, पिछला महीने छः बारह महीने का करंट अफेयर ले लो, फ्लैगशिप योजनाएं ले लो, बजट ले लो, सारी आपको वहाँ पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी। प्लेलिस्ट को ओपन करना, उसके अंदर उस सब्जेक्ट के रिलेटेड जितने भी टॉपिक है, प्रत्येक टॉपिक को बहुत ही छोटे शब्दों में बोले तो बहुत ही छोटे टाइम के अंदर, जिसको बोलते हैं गागर में सागर भरना, उस कहानी को चरितार्थ या उस पहेली को चरितार्थ करते हुए आपको सारा कंटेंट मिल जाएगा, जिसके अंदर एक छोटी सी क्लास के अंदर आपको कंप्लीट कंटेंट रिवीजन के पर्पज से तो बहुत ही शानदार तरीके से मिल जाएगा। तो आप वहां पर जरूर देखें उनको। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, आप इतने लोग मेरी क्लासेस देखते हो तो प्लीज़ मुझे भी थोड़ा बहुत आपके सपोर्ट की जरूरत रहती है, तो वो आप सपोर्ट मुझे प्रोवाइड करो। चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, मेरे लिए एक अच्छा सा कमेंट करो। ठीक है, और आपको ये पीडीएफ चाहिए तो ये पीडीएफ भी आपको मैं प्रोवाइड करवाता हूँ, वो मिलेगी आपको अपने Telegram channel पर। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram channel का लिंक दे दूंगा, वहाँ से ज्वाइन कर लेना और ये पीडीएफ वहां से ले लेना और पढ़ना। ठीक है, आज अपन शुरू करते हैं राजस्थान के प्रमुख पार्क, कॉम्प्लेक्स और औद्योगिक क्षेत्र यानी राजस्थान के उद्योगों के बारे में कंप्लीट चर्चा करते हैं। ठीक है, क्या है हार्डवेयर टेक्नोलॉजी पार्क कहाँ पर है? जो हार्डवेयर टेक्नोलॉजी, सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर आप जानते हो, हार्डवेयर जिसको अपन छू सकते हैं, सॉफ्टवेयर जिसको अपन छू नहीं सकते, केवल देख सकते हैं। तो हार्डवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है कुकस जयपुर के अंदर। Hardware technology park cooker Kukas Jaipur के अंदर है। सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है वो कनकपुरा जयपुर के अंदर है। दोनों को अलग अलग याद रखना, कुकस और कनकपुरा को। Hardware technology park Kukas Jaipur के अंदर है, software technology park Kanakpura Jaipur के अंदर है। दोनों को अच्छे से ध्यान रखना। Gems gems and jewellery park है वो सीतापुरा जयपुर के अंदर है। ठीक है, तो सीता को ज्वेलरी पसंद है इसलिए gems and jewellery park Sitapura Jaipur में, याद करने का ट्रिक बता रहा हूँ। जेम्स एंड ज्वेलरी पार्क कहाँ पर है? सीतापुरा जयपुर के अंदर है। ऑटोमोबाइल पार्क कहाँ पर है? तो भिवाड़ी अलवर के अंदर है। Auto automobile park, automobile park का मतलब वहाँ मोबाइल नहीं बनते, गाड़ियों के कारखाने हैं, वो पूछे गए हैं। ऑटोमोबाइल पार्क कहाँ है? भिवाड़ी अलवर के अंदर है। निर्यात संवर्धन पार्क कहाँ पर है? तो निर्यात संवर्धन पार्क तीन जगह है, एक तो सीतापुरा जयपुर के अंदर है, एक बोरानाडा जोधपुर के अंदर, एक नीमराना अलवर के अंदर है। नीमराना अलवर के अंदर है। तो आपको तीनों निर्यात संवर्धन पार्क याद रखने हैं, सीतापुरा जयपुर के अंदर, बोरानाडा जोधपुर के अंदर, नीमराना अलवर के अंदर। सिरेमिक कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है? तो सिरेमिक कॉम्प्लेक्स खारा बीकानेर के अंदर एक इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। सिरेमिक कॉम्प्लेक्स है वो खारा बीकानेर के अंदर है। सूचना तकनीकी पार्क कहाँ है? सूचना तकनीकी पार्क जयपुर के अंदर है, ध्यान रखना। सूचना तकनीकी पार्क जयपुर के अंदर है। फ्लोरिकल्चर कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है? तो फ्लोरिकल्चर कॉम्प्लेक्स है वो भिवाड़ी अलवर के अंदर है। फ्लोरिकल्चर कॉम्प्लेक्स भिवाड़ी अलवर के अंदर है। पुष्प पार्क खुशखेड़ा अलवर के अंदर है।
पुष्प उद्योग है वो पुष्कर अजमेर के अंदर है, लेकिन पुष्प पार्क आपसे पूछे तो आप बता देना खुशखेड़ा अलवर के अंदर है। पुष्प पार्क खुशखेड़ा अलवर के अंदर है। आगे चलते हैं, एपेरल पार्क कहाँ पर है? जगतपुरा जयपुर के अंदर। एक बार एग्जाम में पूछा गया, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। एपेरल पार्क कहाँ पर है? जगतपुरा जयपुर के अंदर एपेरल पार्क है। होजीरी पार्क कहाँ पर है? होजीरी पार्क चिम, चिंपकी अलवर के अंदर होजीरी पार्क है, ठीक है। होजीरी पार्क कहाँ पर है? चिंपकी अलवर के अंदर है। ऊन कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है? बीकानेर के अंदर है ऊन कॉम्प्लेक्स, ठीक है। ऊन कॉम्प्लेक्स ध्यान रखना बीकानेर के अंदर है। लघु खनिज कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है? तो लघु खनिज कॉम्प्लेक्स है दौसा के अंदर, राजसमंद के अंदर और करौली के अंदर। लघु खनिज कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है? दौसा, राजसमंद और करौली। स्टोन पार्क जिसको सीडोस आयामी पत्र बोलते हैं या स्टोन पार्क, आपसे सीधा सीधा स्टोन पार्क ही पूछेगा, ध्यान रखना। स्टोन पार्क कहाँ कहाँ पर है? एक तो बिस्नोदा धौलपुर के अंदर स्टोन पार्क बना हुआ है, एक मंडोर जोधपुर के अंदर, एक सिकंदरा दौसा के अंदर। तो तीन जगह स्टोन पार्क बने हुए हैं, बिस्नोदा धौलपुर के अंदर, मंडोर जोधपुर के अंदर, सिकंदरा दौसा के अंदर। एग्रो फूड पार्क कहाँ कहाँ पर है? इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट है। अभी तक के जितने पार्क पड़े हैं सबसे इंपॉर्टेंट यही होते हैं। एग्रो फूड पार्क कहाँ कहाँ पर है? कोटा, जोधपुर, श्री गंगानगर, अलवर। जयपुर के अंदर नहीं है, ऑप्शन के अंदर ज़्यादातर जयपुर ही दिया होता है, तो मैं बता देता हूँ ऑप्शन में आपसे पूछेंगे इनमें से कहाँ किस जगह पर एग्रो फूड पार्क नहीं है, जयपुर ऑप्शन में मिलेगा। कंफ्यूज हो जाओ, कंफ्यूज नहीं होना है। Kota, Jodhpur, Ganganagar, Alwar, Kota, Jodhpur, Ganganagar, Alwar, Kota, Jodhpur, Ganganagar, Alwar, very very important line है, ध्यान रखना। अर्थ स्टेशन कहाँ पर है? सीतापुरा जयपुर में अर्थ स्टेशन है। अर्थ स्टेशन कहाँ पर है? सीतापुरा जयपुर अर्थ स्टेशन है, ठीक है। चर्म उद्योग कहाँ पर है? तो मानपुरा माचेड़ी जयपुर के अंदर चर्म उद्योग है। चर्म उद्योग का मतलब है चमड़ा उद्योग। चमड़ा उद्योग कहाँ कहाँ पर है? मानपुरा माचेड़ी जयपुर के अंदर चमड़ा उद्योग है। बिजली के मीटर कहाँ बनते हैं? तो जयपुर मेटल्स कंपनी है वो जयपुर के अंदर और बिजली के मीटर बनाती है। जयपुर मेटल्स कंपनी है जो बिजली के मीटर बनाती है और जयपुर के अंदर है। श्रीमान टावर इंडस्ट्रीज कहाँ पर है? जयपुर के अंदर है। तो आपको ध्यान रखना है, जयश्री ये कंपनी नहीं है कोई भी, जयश्री है जो इसकी शॉर्ट ट्रिक है जिसको याद रखोगे, जयश्री यानी जयपुर के अंदर श्रीराम टावर इंडस्ट्रीज है, ठीक है, ध्यान रखना। आगे सिमको वैगन फैक्ट्री कहाँ पर है? भरतपुर में। कई बार एग्जाम में पूछा गया, इंपॉर्टेंट है। सिमको वैगन फैक्ट्री कहाँ पर है? सिमको वैगन फैक्ट्री भरतपुर के अंदर है। केबल इंडस्ट्रीज कहाँ पर है? तो पिपलिया कला, पाली और कोटा के अंदर केबल इंडस्ट्रीज है। केबल केबल इंडस्ट्रीज कहाँ पर है? पिपलिया कला, पाली और कोटा के अंदर केबल इंडस्ट्रीज है, ठीक है। National ball and bearing company कहाँ पर है? जयपुर के अंदर है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। सिमको वैगन और national ball and bearing company में थोड़ा कंफ्यूजन उत्पन्न होता है, लेकिन अलग अलग याद रखना। सिमको वैगन फैक्ट्री भरतपुर के अंदर है, national ball and bearing company Jaipur के अंदर है। राजस्थान इलेक्ट्रिक्स कॉर्पोरेशन कहाँ पर है? तो जयपुर के अंदर है। राजस्थान इलेक्ट्रिक्स कॉर्पोरेशन कहाँ पर है? जयपुर के अंदर है राजस्थान इलेक्ट्रिक्स कॉर्पोरेशन, ठीक है, ध्यान रखना। राजस्थान टेलीफोन उद्योग लिमिटेड कहाँ पर है? तो भिवाड़ी अलवर के अंदर राजस्थान टेलीफोन उद्योग लिमिटेड है। राजस्थान टेलीफोन उद्योग लिमिटेड कहाँ पर है? तो भिवाड़ी अलवर के अंदर राजस्थान टेलीफोन उद्योग लिमिटेड है। इंस्ट्रूमेंटेशन लिमिटेड कहाँ पर है? कोटा के अंदर है, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। फ्लोस्पार संयंत्र कहाँ पर है? डूंगरपुर के अंदर है। एफ डी एफ डी याद रखना कि शॉर्ट ट्रिक है कि फ्लोस्पार संयंत्र डूंगरपुर के अंदर, ठीक है। फ्लोस्पार संयंत्र डूंगरपुर के अंदर है, ध्यान रखना। टाई ट्यूब उद्योग कहाँ पर है? कांकरोली। कांकरोली कहाँ पड़ता है? कांकरोली पड़ता है राजसमंद के अंदर, ठीक है। राजसमंद कांकरोली है, कांकरोली राजसमंद में पड़ता है। यहाँ पर टाई ट्यूब उद्योग है, ठीक है। टाई ट्यूब कारखाना कहाँ पर है? कांकरोली राजसमंद के अंदर है। खेल का सामान कहाँ बनता है? हनुमानगढ़ के अंदर बनता है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। कृषि के औजार गजसिंहपुरा गंगानगर के अंदर कृषि के औजार बनते हैं। कृषि के औजार कहाँ बनते हैं? गजसिंहपुरा गंगानगर में कृषि के औजार बनते हैं। लोहे के औजार नागौर में बनते हैं। कृषि के औजार गजसिंहपुरा गंगानगर में बनते हैं, दोनों अलग अलग याद रखना। पानी के मीटर कहाँ बनाए जाते हैं? तो केस्टन मीटर जयपुर और पाली के अंदर केस्टन मीटर की कंपनी है जो पानी के मीटर बनाती है। बिजली के मीटर जो जयपुर मेटल्स है वो बनाती है, कहाँ पर बनाती है? जयपुर के अंदर बनाती है। तो बिजली के मीटर तो बनते हैं जयपुर के अंदर, पानी के मीटर जयपुर और पाली दोनों बनती है। केस्टर मीटर का कारखाना है, ठीक है। बड़ी लाइन के वैगन कहाँ बनते हैं? कोटा के अंदर बनते हैं। बड़ी लाइन के वैगन कहाँ पर बनते हैं? कोटा के अंदर बनते हैं। सल्फ्यूरिक एसिड प्लांट कहाँ पर है? जो सल्फ्यूरिक एसिड प्लांट कहाँ पर है? अलवर के अंदर है। सल्फ्यूरिक एसिड का प्लांट अलवर के अंदर है, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं। अब कई बार क्या होता है कि सीधा सीधा कहीं से कुछ भी पूछ सकते हैं। जैसे अभी शायद REET पेपर के अंदर या कोई एक पेपर हुआ था उसके अंदर पार्ले कंपनी का कारखाना कहाँ पर है जब राजस्थान के अंदर, वो भी पूछ लिया था। तो क्वेश्चन किसी भी हद तक आ सकता है, इसलिए मैं कोई भी चीज़ आपको छोड़ूंगा नहीं। कंप्लीट चीज़ें अभी शॉर्ट एंड स्वीट में मैंने सारी चीज़ें क्रीम क्रीम निकाल ली है और यहाँ पर आपके सामने पेश कर दी, तो आप देखो और यही वीडियो को रोको। अगर लग रहा है क्लास अच्छी लग रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। एक लाइक तो बनता है इस क्लास के लिए, कमेंट एक अच्छा सा कर ही दोगे आप, ठीक है। अवंती स्कूटर्स का कारखाना कहाँ पर है? तो ए से अवंती, ए से अलवर। अवंती स्कूटर का कारखाना अलवर के अंदर है। लीलैंड ट्रक्स का कारखाना भी अलवर के अंदर है, ठीक है। अवंती स्कूटर और लीलैंड ट्रक का कारखाना अलवर के अंदर है। पेपर जामोटिया मिल्स कहाँ पर है? जयपुर के अंदर है। पेपर जामोटिया मिल्स कहाँ पर है? तो जयपुर के अंदर है। माचिस के कारखाने कहाँ हैं? कोटा और जयपुर के अंदर माचिस के कारखाने हैं। माचिस के कारखाने कहाँ हैं? कोटा और जयपुर के अंदर। जब सिर्फ माचिस से क्या करोगे तो बीड़ी भी तो चाहिए आपको, तो बीड़ी उद्योग कहाँ पर है? टोंक और ब्यावर अजमेर का बीड़ी उद्योग प्रसिद्ध है। बीड़ी उद्योग टोंक और ब्यावर अजमेर के अंदर बीड़ी उद्योग है, ठीक है, दोनों ध्यान रखना। अजमेर के अंदर और टोंक के अंदर बीड़ी उद्योग है और माचिस उद्योग कोटा और जयपुर के अंदर है। तो बीड़ी पीने वालों, बीड़ी आपके टोंक और ब्यावर से आती है और माचिस आपके कोटा और जयपुर से आती है, ठीक है। गायत्री स्पिनर्स का कारखाना भीलवाड़ा के अंदर है। गायत्री स्पिनर्स का कारखाना भीलवाड़ा के अंदर है। मलमल उद्योग मथानिया जोधपुर का प्रसिद्ध है और लाल मिर्च भी मथानिया जोधपुर की प्रसिद्ध है, ध्यान रखना। मलमल उद्योग भी मथानिया जोधपुर का प्रसिद्ध है। फूल उद्योग पुष्प पुष्कर खमनोर, खमनोर घाटी है जो पुष्कर के अंदर, उसके अंदर पुष्कर और खमनोर में फूल उद्योग है वो प्रसिद्ध है। खमनोर राजसमंद के अंदर है, पुष्कर अजमेर के अंदर है। पुष्कर और खमनोर के फूल उद्योग प्रसिद्ध है। तांबे के बर्तन कहाँ पर है? तांबे के बर्तन भीलवाड़ा में है। तांबे के बर्तनों का कारखाना भीलवाड़ा के अंदर है, ध्यान रखोगे। पीतल के बर्तन जयपुर में बनते हैं। पीतल के बर्तन जयपुर में बनते हैं। संगमरमर प्रोसेसिंग केंद्र यानी जो कटर वगैरह कहाँ पर है? संगमरमर प्रोसेसिंग यानी संगमरमर जब आपके शुरू में आता है तो सीधा ये स्लैब के फॉर्मेट में नहीं आता है, एक बड़े ब्लॉक के फॉर्मेट में आता है जिसको अलग अलग मशीनों द्वारा उसको स्लैब के फॉर्मेट में चेंज किया जाता है। फिर कस्टमर्स को दिया जाता है। तो जो स्लैब में चेंज किया जाता है बड़े ब्लॉक को, उसको बोलते हैं प्रोसेसिंग, संगमरमर का प्रोसेसिंग, ठीक है। तो संगमरमर प्रोसेसिंग के अंदर किशनगढ़ के अंदर है, किशनगढ़ अजमेर के अंदर है, ठीक है। मालगाड़ी के डिब्बे कहाँ बनते हैं? मालगाड़ी के डिब्बे अजमेर में बनते हैं। ट्रांसपोर्ट हब कहाँ पर है? तो रेल मगरा राजसमंद के अंदर ट्रांसपोर्ट हब बना हुआ है। वुलन कॉम्प्लेक्स कहाँ है? गोहन ब्यावर और जैसलमेर के अंदर, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है वुलन कॉम्प्लेक्स कहाँ कहाँ पर है? गोहना ब्यावर के अंदर और जैसलमेर के अंदर वुलन कॉम्प्लेक्स है। हैंडीक्राफ्ट कम टूरिज्म कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है? जयपुर में, ठीक है। ध्यान रखना है handicraft cum tourism complex Jaipur के अंदर है। कृषि उद्योग के अंदर बीकानेर और जैसलमेर के अंदर कृषि उद्योग के अंदर बने हुए हैं, बीकानेर व जैसलमेर के अंदर। ऑटो साइक पार्क कहाँ पर है? गिलोट अलवर और सीतापुरा जयपुर के अंदर ऑटो साइक पार्क है। ऑटो साइक पार्क कहाँ पर है? गिलोट अलवर और सीतापुरा जयपुर के अंदर। Auto complex cable and garment zone कहाँ पर है? तो पाथरेडी अलवर के अंदर auto complex cable and government garments जो जोन्स आता है वो कहाँ पर है? पाथरेडी अलवर के अंदर है, ध्यान रखना। आगे चलते आगे क्या, जापानी पार्क कहाँ है? नीमराना अलवर के अंदर जापानी पार्क है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है, बार बार पूछा जाता है। जापानी पार्क नीमराना अलवर के अंदर है। ताइवानी जोन कहाँ पर है? तो वो भी नीमराना अलवर के अंदर ताइवानी जोन है। कोरियाई पार्क कहाँ है? नीमराना अलवर के अंदर है। लेजर सिटी कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है? अचरोल जयपुर के अंदर, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। लेजर सिटी कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है? अचरोल जयपुर के अंदर। मार्बल मंडी कहाँ है? तो किशनगढ़ अजमेर में मार्बल मंडी है। साइबर पार्क कहाँ है? जोधपुर के अंदर साइबर पार्क है। हस्तशिल्प हस्तशिल्प डिजाइन विकास शोध केंद्र कहाँ पर है? जयपुर के अंदर है। आइसर ट्रैक्टर्स का कारखाना कहाँ पर है? तो अलवर के अंदर है। आइसर ट्रैक्टर्स का कारखाना अलवर के अंदर है। राजस्थान के मिनी विकास के अंदर कहाँ कहाँ है? राजस्थान के मिनी विकास के अंदर कहाँ कहाँ पूछ सकते हैं। सांगरिया जोधपुर के अंदर है, हिंडोन सिटी करौली के अंदर है, फालना पाली के अंदर है। फालना पाली के छत्ते प्रसिद्ध है ना, जो छाते आते हैं अपने बारिश के अंदर जो काम में लेने के लिए छतरी जो आती है वो फालना पाली की प्रसिद्ध है। बयाना भरतपुर के अंदर राजस्थान मिनी विकास के अंदर बना हुआ है। निवाई टोंक में है, गोगेलाव नागौर के अंदर है, खुशखेड़ा अलवर के अंदर है, कालरावास उदयपुर के अंदर है। यहाँ यहाँ पर राजस्थान के मिनी विकास के अंदर बने हुए हैं। देश का सबसे बड़ा संगठित हुए प्राचीन उद्योग कौन सा है? तो सूती वस्त्र उद्योग जो है देश का सबसे संगठित हुए प्राचीन उद्योग है। सर्वाधिक रोजगार प्रदान करने वाला कृषि आधारित सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? तो सूती वस्त्र उद्योग है। सर्वाधिक रोजगार प्रदान करने वाला कृषि आधारित सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग है। देश का सबसे संगठित हुए प्राचीन उद्योग भी सूती वस्त्र उद्योग है। देश की पहली सूती वस्त्र मिल कहाँ स्थापित हुई थी? तो मुंबई में अठारह सौ चौपन में स्थापित हुई थी। राजस्थान की पहली सूती वस्त्र मिल पूछ ले तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। The Krishna mills limited Beawar Ajmer के अंदर है, जो सेठ दामोदर दास राठी द्वारा स्थापित की गई थी। राजस्थान की पहली सूती वस्त्र मिल है the Krishna mill limited Beawar के अंदर। राजस्थान की पहली सूती वस्त्र मिल कब स्थापित हुई थी? अठारह सौ उन्नीस में यही थी, ठीक है। The Krishna mills limited Beawar अठारह सौ उन्नीस में दामोदर दास राठी के द्वारा स्थापित की गई थी। आगे चलते आगे क्या है, नोट क्या लिखा हुआ है? सत्रह जून अठारह सौ उन्नीस में इसकी स्थापना सेठ दामोदर दास राठी के प्रयासों से ब्यावर अजमेर के अंदर हुई थी, ठीक है। राजस्थान के एकीकरण के अंतिम चरण से पूर्व राजस्थान में कितनी सूती वस्त्र मिले थी? तो सात थी। उस समय कुल ग्यारह व्रत उद्योग थे और सात सूती वस्त्र मिले थी। राजस्थान के एकीकरण के अंतिम चरण से पूर्व की बात की जा रही है। वर्तमान में राजस्थान में सूती वस्त्र मिलों की संख्या कितनी है? तो तेईस है, जिसमें से सत्रह तो निजी यानी प्राइवेट है, तीन सार्वजनिक है और तीन सहकारी है, ठीक है। तीन तो सहकारी है, तीन सार्वजनिक गवर्नमेंट है और सत्रह जो निजी है। ध्यान रखना तेईस अभी वर्तमान के अंदर सूती वस्त्र मिले हैं। स्वतंत्रता के बाद स्थापित पहली सूती वस्त्र मिल कौन सी थी? तो कोटा टेक्सटाइल थी। स्वतंत्रता के बाद स्थापित पहली सूती वस्त्र मिल पूछ ले तो आपको वहां देख कृष्णा कॉटन लिमिटेड नहीं करना है, आपको वही करना है। स्वतंत्रता के बाद स्थापित पहली सूती वस्त्र मिल है कोटा टेक्सटाइल जो उन्नीस सौ छप्पन में स्थापित हुई थी। राजस्थान की सबसे बड़ी व सर्वाधिक उत्पादन क्षमता वाली मिल कौन सी है? इंपॉर्टेंट है, महाराजा उम्मेद मिल्स उन्नीस सौ बयालीस पाली के अंदर है। राजस्थान की सबसे बड़ी व सर्वाधिक उत्पादन क्षमता वाली मिल कौन सी है? महाराजा उम्मेद मिल से उन्नीस सौ बयालीस पाली के अंदर स्थापित हुई थी। सीटी में एक क्वेश्चन पूछा था, आगे भी पूछ सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। देश में सूती वस्त्र की सर्वाधिक मिलें कहाँ पर है? महाराष्ट्र व गुजरात के अंदर देश में सर्वाधिक सूती वस्त्र की मिलें महाराष्ट्र व गुजरात के अंदर। राज्य में सूती वस्त्र की सर्वाधिक मिलें कहाँ पर है? भीलवाड़ा के अंदर है। भारत का मैनचेस्टर व बोस्टन अहमदाबाद को बोलते हैं। तत्कालीन पूर्व का मैनचेस्टर तो कानपुर को बोलते हैं। मैनचेस्टर इंग्लैंड का एक शहर है जो सूती वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध है, आप जानते हो मैनचेस्टर में कई बार क्रिकेट मैच भी होते हैं। और भारत का मैनचेस्टर व बोस्टन किसको बोलते हैं? अहमदाबाद को बोलते हैं। राजस्थान का मैनचेस्टर भीलवाड़ा को बोलते हैं। राजस्थान का नवीन मैनचेस्टर भिवाड़ी अलवर को बोलते हैं। राजस्थान की वस्त्र नगरी व टेक्सटाइल सिटी किसको बोलते हैं? तो भीलवाड़ा को बोलते हैं। दोनों ही ध्यान रखोगे। राजस्थान में कार्यशील करगों, हथकरघों लिखा है यहाँ पर, ठीक है, कार्यशील हथकरघों, कार्यशील हथकरघों के हिसाब से सबसे बड़ी मिल थी द कृष्णा कॉटन मिल जो दामोदर दास जाटी ने ब्यावर अजमेर के अंदर स्थापित की थी, वो थी कार्यशील हथकरघों के हिसाब से सबसे बड़ी मिल। आय की दृष्टि से राजस्थान में सूती वस्त्र उद्योग का स्थान कौन सा? दूसरा स्थान है। आय की दृष्टि से यानी सबसे ज्यादा इनकम किसी उद्योग का है तो सूती वस्त्र उद्योग का है, जो दूसरा है, और पहला है रतन और आभूषण उद्योग, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे क्या है? राजस्थान की जो प्रमुख सूती वस्त्र मिलें हैं वो पढ़ लेते हैं अपन कौन कौन सी। एडवर्ड कॉटन मिल ब्यावर के अंदर है जो उन्नीस सौ छह में स्थापित हुई थी और उन्नीस सौ अंठानवे में पूर्णतः बंद हो गई। विजयनगर कॉटन मिल अजमेर के अंदर उन्नीस सौ बत्तीस में स्टेब्लिश हुई है। महालक्ष्मी कॉटन मिल ब्यावर के अंदर उन्नीस सौ पच्चीस में स्टेब्लिश हुई है। राजस्थान राज्य सहकारी कताई मिल्स लिमिटेड गुलाबपुरा भीलवाड़ा के अंदर उन्नीस सौ पैंसठ में स्थापित हुई है, पैंसठ में स्थापित हुई है। श्री गंगानगर सहकारी कताई मिल हनुमानगढ़ के अंदर उन्नीस सौ अठहत्तर में स्थापित हुई है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। गंगानगर सहकारी मिल कताई मिल पूछ ले तो आपको गंगानगर नहीं करना, हनुमानगढ़ करना है। गंगानगर सहकारी कताई मिल गंगा गंगापुर भीलवाड़ा के अंदर भी उन्नीस सौ इक्यासी में स्थापित हुई थी। नोट उपरोक्त तीनों मिलें जो है वो सहकारी क्षेत्र की, एक दो और तीन, ये तीनों मिले हैं जो सहकारी क्षेत्र की है, ठीक है, ध्यान रखना है। ऊपर जो तीन थी वो नहीं, नीचे वाली जो तीन है वो है, ठीक है। दी कृष्णा मिल्स लिमिटेड ब्यावर में अठारह सौ उन्नीस में दामोदर दास जाटी ने स्थापित की थी। महाराजा उम्मेद सिंह मिल्स लिमिटेड जो पाली के अंदर है, आय की दृष्टि से सबसे बड़ी मिल है, उत्पादन की दृष्टि से सबसे बड़ी कॉटन मिल है महाराजा उम्मेद मिल लिमिटेड जो पाली के अंदर है। उदयपुर कॉटन मिल है, उदयपुर के अंदर उन्नीस सौ इकसठ में स्थापित हुई थी। आदित्य मिल्स लिमिटेड जो किशनगढ़ अजमेर के अंदर है। शार्दुल टेक्सटाइल है गंगानगर के अंदर उन्नीस सौ छियालीस में स्टेब्लिश हुई थी। जोधपुर वुलन मिल है जोधपुर के अंदर है। आधुनिक पॉलिटेक्स ये जो आबू रोड सिरोही के अंदर है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। पूर्व का मैनचेस्टर ओसाका जापान को बोलते हैं, भारत का मैनचेस्टर कानपुर को बोलते हैं, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर वो कोयम्बटूर को बोलते हैं, दक्षिणी भारत का जो मैनचेस्टर है वो कोयम्बटूर को बोलते हैं, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। मेवाड़ टेक्सटाइल मिल है भीलवाड़ा के अंदर उन्नीस सौ अड़तीस में स्टेब्लिश हुई थी। Rajasthan spinning and weaving mill से वो भीलवाड़ा के अंदर उन्नीस सौ साठ में स्टेब्लिश हुई थी। मॉडर्न ग्रुप मिल से वो भीलवाड़ा के अंदर है। माणिक्यलाल वर्मा टेक्सटाइल इंडस्ट्री भीलवाड़ा के अंदर है। राजस्थान टेक्सटाइल मिल्स लिमिटेड जो है वो झालावाड़ के अंदर उन्नीस सौ अड़सठ में स्टेब्लिश हुई थी। श्री गोपाल इंडस्ट्रीज मिल है वो कोटा के अंदर है। मॉडर्न सिंथेटिक्स मिल अलवर के अंदर है। Jaipur synthetics and weaving mills Jaipur के अंदर है। पोदार स्पिनिंग मिल्स जयपुर के अंदर है। वेस्टर्न स्पिनिंग मिल नागौर और चूरू के अंदर है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। वेस्टर्न स्पिनिंग जो मिल है वो नागौर और चूरू के अंदर है। चीनी उद्योग के लिए कच्चा माल क्या होता है? तो गन्ना व चुकंदर चीनी उद्योग के अंदर कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जाता है गन्ना व चुकंदर को। राज्य का कृषि आधारित दूसरा सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? तो चीनी उद्योग है। राज्य का कृषि आधारित दूसरा सबसे बड़ा उद्योग आपसे पूछ रहे हो तो बता देना चीनी उद्योग है। विश्व में सर्वाधिक गन्ना उत्पादक करने वाला देश कौन सा है? तो भारत है, ठीक है। देश में सर्वाधिक गन्ना उत्पादन करने वाला राज्य पूछ ले तो उत्तर प्रदेश है, ठीक है, ध्यान रखना है। राज्य में सर्वाधिक गन्ना उत्पादन वाला जिला पूछ ले तो गंगानगर है, ठीक है। विश्व में तो सर्वाधिक गन्ना उत्पादन करने वाला देश है वो भारत है। देश में सर्वाधिक गन्ना उत्पादन करने वाला राज्य उत्तर प्रदेश है और राजस्थान में सर्वाधिक गन्ना उत्पादन करने वाला जिला गंगानगर है। राजस्थान के प्रमुख गन्ना उत्पादक जिले कौन कौन से हैं? तो गंगानगर, बूंदी, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, झालावाड़ और उदयपुर, ये राजस्थान के प्रमुख गन्ना उत्पादक जिले हैं। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। राजस्थान की सार्वजनिक क्षेत्र की पहली चीनी मिल कौन सी थी? सार्वजनिक क्षेत्र की जो पहली चीनी मिल थी वो थी the Ganganagar sugar mill limited, Ganganagar के अंदर उन्नीस सौ सैंतीस में स्टेब्लिश हुई थी। ये मिल पहले निजी क्षेत्र की थी, फिर उन्नीस सौ छप्पन के बाद इसे सार्वजनिक क्षेत्र में घोषित कर दिया गया। इंपॉर्टेंट है, सीईटी के पेपर में भी ये पूछा गया था कि जो गंगानगर शुगर मिल है वो किस क्षेत्र की है, तो पहले तो आपको ध्यान रखना उन्नीस सौ सैंतीस से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक तो ये मिल सार्वजनिक क्षेत्र के अंदर नहीं थी, लेकिन उन्नीस सौ छप्पन के बाद इसे सार्वजनिक क्षेत्र में ला दिया गया था, ठीक है। राजस्थान की पहली सहकारी क्षेत्र की चीनी मिल थी केशोराय पाटन सहकारी शुगर मिल, जो बूंदी के अंदर उन्नीस सौ पैंसठ के अंदर सहकारी क्षेत्र की जो चीनी मिल है, सहकारी और सार्वजनिक दोनों अलग अलग है, ध्यान रखना। राजस्थान की पहली सहकारी क्षेत्र की चीनी मिल तो केशोराय पाटन है और जो सार्वजनिक क्षेत्र की वो गंगानगर शुगर मिल है। राजस्थान की कौन सी चीनी मिल है जिसने चुकंदर से चीनी बनाई है, वह इसके अधीन शराब व स्पिरिट बनाने का कारखाना तो दे गंगानगर शुगर मिल लिमिटेड है, जिसने सबसे पहले चुकंदर से चीनी बनाई है। और यहाँ पर शराब और स्पिरिट बनाने का कारखाना जो रॉयल हेरिटेज लिकर है वो यहीं पर बनती है। विश्व के में सर्वप्रथम सीमेंट का आविष्कार किस देश ने किया था? तो ध्यान रखना राजस्थान में विश्व के अंदर सर्वप्रथम सीमेंट का आविष्कार किया था इंग्लैंड ने। और विश्व की प्रथम सीमेंट फैक्ट्री है पोर्टलैंड शहर इंग्लैंड के अंदर अठारह सौ चौबीस के अंदर स्टेब्लिश हुई थी। भारत की प्रथम सीमेंट फैक्ट्री आपसे पूछ ले तो बता देना मद्रास के अंदर उन्नीस सौ चार में स्टेब्लिश हुई थी। राजस्थान की प्रथम सीमेंट फैक्ट्री आपसे पूछ रहे बता देना लाखेरी बूंदी के अंदर उन्नीस सौ पंद्रह में हुई थी। राजस्थान की प्रथम सीमेंट फैक्ट्री लाखेरी बूंदी के अंदर है। राजस्थान में सफेद सीमेंट का प्रथम कारखाना है जो है गोठन नागौर के अंदर है, दोनों में कंफ्यूज नहीं होना। राजस्थान की प्रथम सीमेंट फैक्ट्री आपसे पूछे तो बता देना लाखेरी बूंदी के अंदर उन्नीस सौ पंद्रह के अंदर। विश्व में सर्वाधिक सीमेंट उत्पादन करने वाला देश कौन कौन से है? तो चीन और भारत। सबसे अधिक सीमेंट का उत्पादन चीन करता है, उसके बाद भारत करता है। भारत के अंदर सर्वाधिक चीन का उत्पादन कौन करता है? तो राजस्थान करता है। भारत में सर्वाधिक चीन जो सीमेंट है उसका उत्पादन करता है राजस्थान, ठीक है। राजस्थान में सर्वाधिक सीमेंट उत्पादन करने वाले जिले कौन कौन से? तो चित्तौड़गढ़ और नागौर के अंदर राजस्थान में सर्वाधिक सीमेंट का उत्पादन होता है। राजस्थान में प्रथम सीमेंट फैक्ट्री वो किस कंपनी के द्वारा स्थापित की गई थी? तो क्लिक निक्सन कंपनी है, एसीसी, जिसको एसोसिएट सीमेंट कंपनी है, क्लिक निक्सन कंपनी बोलते हैं, उसने राजस्थान में प्रथम सीमेंट फैक्ट्री स्थापित की थी। राजस्थान में सीमेंट का सर्वाधिक उत्पादन कौन करता है? तो जेके सीमेंट कंपनी निम्बोहाड़ा चित्तौड़गढ़ के अंदर है। जो जेके सीमेंट कंपनी है वो राजस्थान के अंदर सर्वाधिक सीमेंट का उत्पादन करने वाली कंपनी है। राजस्थान में सीमेंट की सबसे बड़ी फैक्ट्री कौन थी, कौन सी है? तो श्री सीमेंट कंपनी ब्यावर के अंदर है, वो राजस्थान की सबसे बड़ी सीमेंट फैक्ट्री है। सबसे कम उत्पादन करने वाला कारखाना कौन सा है? तो श्रीराम सीमेंट कोटा के अंदर सबसे कम सीमेंट उत्पादन होती है, ठीक है। आगे चलते आगे क्या है, राजस्थान में सफेद सीमेंट की प्रथम फैक्ट्री कौन सी है? तो गोठन नागौर के अंदर जेके व्हाइट सीमेंट की फैक्ट्री है। सफेद सीमेंट का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो खारिया खंगार जोधपुर के अंदर बिरला व्हाइट सीमेंट की फैक्ट्री है। तो ध्यान रखना, दोनों में कंफ्यूजन होना। राजस्थान में सफेद सीमेंट की प्रथम फैक्ट्री तो है गोठन नागौर के अंदर जो जेके व्हाइट सीमेंट कंपनी की है, और सफेद सीमेंट का सर्वाधिक उत्पादन करने वाली कंपनी है खारिया खंगार जोधपुर के अंदर बिरला व्हाइट सीमेंट की है। सफेद सीमेंट का नवीनतम कारखाना मांगरोल चित्तौड़गढ़ के अंदर बना, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। सफेद सीमेंट का नवीनतम कारखाना वो मांगरोल चित्तौड़गढ़ के अंदर बना है। राजस्थान में भविष्य में सर्वाधिक सीमेंट उत्पादन की संभावनाएं कहां पर है? तो जैसलमेर और बाड़मेर के अंदर राजस्थान में भविष्य के अंदर सफेद जो सीमेंट है उसके उत्पादन की संभावनाएं सबसे अधिक है। तो सीमेंट उत्पादन की संभावनाएं सबसे अधिक कहां पर है राजस्थान के अंदर भविष्य के अंदर? तो जैसलमेर और बाड़मेर के अंदर। राजस्थान में सीमेंट के सर्वाधिक उत्पादन के पीछे का क्या कारण है? जिप्सम व लाइमस्टोन की अधिकता। जिप्सम और लाइमस्टोन की अधिकता अधिक है, इसके कारण ही राजस्थान के अंदर सर्वाधिक सीमेंट का उत्पादन होता है। खनिज आधारित उद्योग में प्रथम किसका है? जो खनिज आधारित उद्योग है उसके अंदर सबसे बड़ा खनिज जो उद्योग है वो कौन सा है? तो सीमेंट उद्योग है, ध्यान रखना है। ऊर्जा संरक्षण के क्षेत्र में किस कारखाने को दो बार गोल्डन पीकॉक पुरस्कार मिल चुका है? श्री सीमेंट ब्यावर के अंदर जो कारखाना है उसको ऊर्जा संरक्षण के क्षेत्र में दो बार गोल्डन पीकॉक पुरस्कार मिल चुका है, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, आगे क्या है? तो ये थे राजस्थान के उद्योग। राजस्थान के उद्योगों में जितने भी इंपॉर्टेंट कारखाने थे मैंने सारे आपको बता दिए हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट औद्योगिक केंद्र थे मैंने आपको बता दिए हैं। और ज़्यादातर उद्योग में से इसी में से क्वेश्चन पूछा जाता है, विशेष ध्यान रखोगे इसका, बार बार क्लास को देखोगे, कम से कम दो या तीन बार इस क्लास को देखना, आपको सारी चीज़ें मुख जबानी याद हो जाएगी। जब आप एग्जाम में देखोगे तो रिजल्ट आपके सामने होगा। और मैं एक चीज़ अभी बता रहा हूँ, अब सामने पेपर है, अभी तक मैंने जितनी क्लासेज अपलोड किए हैं उसके मैं सबके आपको साक्ष्य दूंगा, किस क्लास में से कितने क्वेश्चन किस एग्जाम में आए, फिर आपको पता लग जाएगा। तो मेरे कहने पर आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप एक बार इस चैनल का कंटेंट जरूर देखें। अगर आपको मेरी मेहनत अच्छी लग रही है तो आप मुझे इस मेहनत का फल दो, इसके लिए चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और मेरे लिए एक अच्छा सा कमेंट करो। ये पीडीएफ कहाँ मिलेगी? तो Telegram channel पे मिलेगी। Telegram channel ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन और Telegram channel का लिंक है। मिलते हैं फिर किसी नए सेशन के साथ, तब तक अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखो। टेक केयर, जय हिंद।